एक जेम्स बॉंड नामक एक बहुत मशूर जासू सी फिल्म सिरीज है जिसमें जो सुपर एजेंट होता है 007 वो अपना परिचाय कैसे देता है वो कहता है माइनेम इस बॉंड जेम्स बॉंड हमारे देश की राजनीती में एक एजेंट 56 है नाम बताने की जुरत नहीं है आपको मालूम है वो कौन वो परिचे उनका क्या है माइनेम इस बॉंड इलेक्टोरल बॉंड ये मैं क्यों कह रहा हूँ क्योंकि इस एजेंट ने वित्तिय वर्ष 2016-17 और वित्तिय वर्ष 2021-22 में बावन सौ करोड रुपे अपनी पार्टी के खाते में इखटे करने में ये बॉंड सफल हुआ बावन सौ करोड कहां से आया पैसा? कोई हिसाब किताब ने किसने दिया? क्यों दिया? उसकी एवज में आपने उसको क्या बेचा देश का कौन सी संपत्ती बेच दी? कोई हिसाब ने 5200 क्रोर्स in two financial years in the coffers of the ruling party through electoral bonds without any questions, without any answers, without the country getting to know what's the quid pro quo? who did you get this money from? why did you get this money? what did you give in return? कोई जवाब नहीं और ऐसा नहीं है कि हमारे agent 56 को पारदर्शिता पसंद नहीं है गुपता जी के बेटे ने किसी के ptm में 100 रुपे क्यों डाले ये जानना चाते हैं वो यादव जी की बेटी के account में 100 रुपे क्यों आए ये भी जानना चाते हैं वो तो पारदर्शिता हम सब के लिए लेकिन इनकी party के पास 500 रुपे आ जाएं पांच हजार करोड से उपर आ जाएं किसी को वो सुराग नहीं देना चाते वो ये कहते हैं और ये मानते हैं कि पूरा देश बेइमान है लेकिन मेरी इमानदारी पर आपको आँख बंद करके मुँ बंद करके कान बंद करके यकीन करना होगा यह हमारे बॉंड इलेक्टोरल बॉंड एजेंट 56 का मूल मंत्र है और यह बड़ी अपारदर्शी स्कीम है इलेक्टोरल बॉंड की अरुन जेटली जी लाए थे 2017 में 7 जन्वरी को वो दिन हमारे लोगतंत्र के इतिहास में एक बहुत गलत दिन था उस दिन से एक ऐसी परंपरा की नीव डली जिससे इलेक्टोरल फंडिंग बिलकुल गैर पारदर्शी हो गई चुनावायोग सुप्रीम कोट आरबियाई सबकी कुछ आपत्तियां थी लेकिन आरुन जेटली साहब आप हमारे बीच में नहीं रहे उस वक्त हमने विरोध किया था क्योंकि ये मनी बिल की तरह से ये इसको पारित करा लिया राजसभा में बिना चर्चा के हो गया क्योंकि मनी बिल पे आप कर सकते हो ये अनुचेद 110 के तहट इसे पारित करा दिया जब इस अनुचेद के तहट आप मनी बिल के तहट आप इसको पारित कराते हैं तो इस पे संशोधन करने की शक्ती राजसभा को नहीं होती तो सम्विधान की भावना पर ये बहुत बड़ा हमला भी हुआ और लोक्तंतर पर ये उसके बाद से निरंतर हमला हो रहा है एक अपारदर्शी तरीके से पैसे एक खटे किये जा रहे हैं तो आप सोचिए कि एक मनी बिल से भारती जनता पार्टी ने विधायक खरीदने सरकारें गिराने का सारा मनी जुटाने का इंजाम इस एक मनी बिल से कर दिया बाकी तमाम पार्टियां को आप जोड़ दीजिया तो भारतिय जनता पार्टी को तीन गुना चंदा इस एलेक्टोरल बॉंड से के माध्यम से अधिक मिला है तीन गुना यू आड़ पार्टी तीन गुना यू आड़ पार्टी तीन साल के नेट प्रॉफित का 7.5% से जादा दान नहीं कर सकती थी 7.5% of the net profit of 3 years यह रूल था लेकिन भाजपा सरकार ने वो लिमिट हटा दी अब कंपनी को यह बताना भी नहीं है कि किसको कितना चंदा दिया देखिए कितना अपारदर्शी है व्यक्ति दे सकता है कंपनी दे सकती है बिना किसी को यह बताए कि कितना दिया किसको दिया क्यों दिया इतना बड़ा बेनामी धन किसी पार्टी के खाते में आ जाए तो हमें अब सबस्ष तोर पे समझ में आ रहा है कि काला धन कैसे सफेद होता है जो राहुल जी कहते हैं कि वो fair and lovely scheme है तो यह fair and lovely scheme का एक ज्वलंत उधारन है कि एक पार्टी के खाते में यह सारा पैसा जाता है और सफेद हो जाता है ED, CBI, income tax न इनके कोई छापे पढ़ेंगे न यह दर्वाजे पर दस्तक देंगे इस पार्टी के हर छोटे भड़े व्यापारी की नाक में दम कर दिया है इन एजन्सीज रादनितिक प्रतिद्वंदियों के साथ जो दुर्वेभार किया जा रहा है इन एजन्सीज के माद्यम से वो आपके सामने है लेकिन इतना बड़ा पैसा देश से विदेश से अलग-अलग तरीके से इलेक्टरल बॉंड्स के जरीए आ रहा है लेकिन इनका दर्वाजा नहीं खट-खटाया जा रहा है उसाहिया भये कोत्वाल कोई डर ही नहीं है तो अब सवाल हमें मोदी जी से पूछना है भारती जनता पार्टी अनड़ा जी से हम नहीं पूछते हमें उनके लिए बुरा भी लगता है तो उनके प्रती हमारी पूरी सानुभुती है तो उनका नाम लेना अच्छा नहीं लगता मुझे हमारे कोलीक्स भी कहते हैं कि रहने दो उनको क्यों परिशान करते हैं पार्टी में भी परिशान हैं हम भी परिशान करें अच्छा नहीं लगता तो मोदी जी से और अमिट शाह जी से सवाल पूछ रहे हैं कि इलेक्टरल बॉंड्स योजना के परिनाम सरूप जो आपने कॉर्परेट दान की सीमा समाप्त कर दी और जो आवि लेजितिमाइज क्रोनी क्यापिटलिजम थूडिस एलेक्टरल बॉंड स्कीम आप यूजिव लेजिटिमाइज रेंट सीकिंग बाये गववेंट स्टेट स्पॉंसर्ड रेंट सीकिंग के अलावा यह एलेक्टरल बॉंड स्कीम और कुछ नहीं है सिर्फ यही है मोदी सरकार हर संस्थान आरबियाई, एसी आई, सी आई, सी पर बुल्डोजर चलाने और लोगतंत्र को ध्वस्त करने के लिए अदालत को अब क्या कारण देगी सुना है जनवरी में अदालत में यह मामला उठाया जाएगा भारती राष्ट्री कॉंग्रेस चुनावी फंडिंग की पारदर्शी व्यवस्ता चाहती है हमने अपने पिछले मैनिफेस्टों में बड़ा इसपश तौर पे का था कि इस अपारदर्शी योजना को हम खतम कर देंगे हमने रायपूर के हमारे जो पिछासिवा अधिवेशन था उसमें भी स्पश तौर पे अपनी मन्शा जाहिर की है और आज फिर दोहराते हैं Congress Party stands absolutely opposed to this opaque system of electoral funding we had given some very constructive suggestions not just in our manifesto of 2019 we also repeated reiterated and elaborated in our 85th adhivation in Raipur this year we stand by that and we will expose whenever we get a chance we will expose this chronic capitalism of the BJP